एक मोबाइल फोन ब्रांड है जिनने 2024 के अभी तक कितने दिन हो चुके होंगे, ऑलमोस्ट 100 दिन हो चुके होंगे, और इसके बीच में ना उन लोगों ने ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट नहीं पूरे पाँच फोन लॉन्च कर दिए हैं। और अभी तक जो पाँच फोन थे उनमें से जो चार फोन थे वो अंडर बारह हजार के और एक फोन जो है वो अबाउ थर्टी थाउजेंड। तो अब ये बीच वाला एक सेगमेंट है जहाँ पर वो है ना गायब हो गए, लेकिन जबकि ये सेगमेंट उनके लिए बहुत स्ट्रांग होता था पिछले साल। कौन सा है ये ब्रांड? नाम है motorola. तो आज इन लोगों ने क्या किया है कि एक और नया फोन लॉन्च कर दिया। और ये जो लोग शिकायत करते हैं ना कि हमारे लायक फोन नहीं आ रहा है मिड बजट सेगमेंट में, उस सेगमेंट में आज कुछ ये लॉन्च करने वाले हैं और उस फोन के बारे में बताएँगे, उसके प्राइस के बारे में बताएँगे, उसके फीचर्स के बारे में बताएँगे और ये बताएँगे कि आपको फोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ओके, डिसाइड तो आप ही करेंगे, लेकिन इंफॉर्मेशन आपको सब मिल जाएगी। और इस Direct Dil Se के इंटरव्यू में मेरे साथ रहेंगे अंकु जो कि मैनेजिंग डायरेक्टर है MediaTek के, और शिवम जो कि मार्केटिंग हेड है motorola के। तो आप दोनों का स्वागत है। तो सबसे पहले अंकु, मैं आपसे ये क्वेश्चन नहीं पूछना चाहूँगा, डायरेक्टली एक चीज पूछना चाहूँगा कि अभी हमने देखा था कि ताइवान में एक भयंकर भूकंप आया। आपके जितने भी, आपका हेडक्वार्टर ताइवान में है, आपके जितने भी एम्प्लॉयज हैं वहाँ सब सेफ हैं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है?
हाँ, बिल्कुल सेफ है। Everyone is good and वहाँ थोड़ा सा डैमेज हुआ है, स्ट्रक्चरल डैमेज ऑफिस में, क्योंकि टाइम इसका सुबह सुबह था तो इसलिए इसका इम्पैक्ट हुआ नहीं। Everyone is very very much safe. Thanks for asking.
So अब शिवम, फोन तो आपने बहुत सारे लॉन्च कर दिए, जैसे हमने बताया कि आपने तो छड़ी लगा दी 2024 में। आ, तो अब ये बताइए कि आज आप एक नया फोन लॉन्च कर रहे हैं moto G sixty four five G. सबसे पहले तो ये बता दीजिए दाम क्या है इसका?
देखिए दाम जैसा कि आपने लास्ट ईयर भी देखा, motorola जो है ये बिलीव करता है कंज्यूमर्स को बेस्ट से बेस्ट एक्सपीरियंस देंगे more and more accessible price points पे। तो हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूमर्स हमारे फ़ोन को यूज़ करें, इनके प्रीमियम फीचर्स को इस्तेमाल करें, अपने हाथों में एक्सपीरियंस करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली को रिकमेंड करें। इसी वजह से हमारी प्राइसिंग लास्ट ईयर भी बहुत एग्रेसिव रही थी और इस साल भी एग्रेसिव रहने वाली है। हालाँकि ये बात मैं आपके व्यूअर्स और आप पर छोड़ता हूँ कि आप कितनी इसको एग्रेसिव मानते हैं, बट ये phone Moto G sixty four five G हम दो वेरिएंट्स में लॉन्च कर रहे हैं। एक वेरिएंट होगा आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ, दूसरा होगा बारह जी बी रैम और दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज के साथ। जो बेस वेरिएंट है उसका स्टार्टिंग प्राइस हम दे रहे हैं फोर्टीन ट्रिपल नाइन, मतलब सब फिफ्टीन के में आपको ये प्रोडक्ट ला रहे हैं। और जो हायर वेरिएंट है बारह दो सौ छप्पन का, उसका प्राइस पॉइंट हम दे रहे हैं sixteen triple nine, and that's a very aggressive price point. But इतना ही नहीं, हम इस पर ऑफर्स भी देंगे और बैंक ऑफर्स लगाने के बाद इसका प्राइस पॉइंट बेस वेरिएंट का हो जाएगा थर्टीन ट्रिपल नाइन और हायर वेरिएंट का हो जाएगा fifteen triple nine.
ये तो काफी इंटरेस्टिंग प्राइस बताया आपने शिवम, क्योंकि इस प्राइस रेंज में हमें अभी जितने भी फोन्स मार्केट में देख रहे हैं कुछ काफी अच्छे कर रहे हैं, कुछ भूलने लायक फोन है, लेकिन इसमें जो फीचर्स है जिसके बारे में आगे बात करेंगे तो आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं कि ये फोन का जो प्राइस है सही है कि नहीं लगता है, सही है कि नहीं है, क्योंकि मुझे तो लग रहा है कि प्राइस काफी एप्ट प्राइस है और एग्रेसिवली प्राइस किया हुआ है, जो motorola एक्चुअली पिछले साल से आप देख रहे होंगे उनके सब फोन्स ऐसे ही हो रहे हैं। लेकिन सबसे पहले तो ये बात कर लेते हैं कि इस फोन की जो जान है वो इसमें एक नया chipset आ रहा है। तो अंकु आप बताइए क्या है chipset, क्योंकि I think ये chipset भारत में पहली बार किसी फोन में आ रहा है, क्या है और कंज्यूमर्स इससे एक्सपेक्ट क्या कर सकते हैं?
जी, ये पहली बार इंडिया में आएगा chipset Dimensity 7025। तो हम बड़े एक्साइटेड हैं विद this collaboration motorola के साथ। uh, हमारा कोलैबोरेशन बहुत लंबा चला चलता है चला हुआ है।
हाँ, आप देख सकते हैं इनका याराना कितना अच्छा है कि दोनों के दोनों ने एक ही शर्ट पहनी हुई है।
और हमने आपस में बात नहीं करी थी, it just happened like this. So so yeah collaboration is going very well and तो हम बड़े एक्साइटेड हैं इस, इस फ़ोन को लेके।
Yes.
पहला फ़ोन है जो इस chipset यूज़ करेगा। तो इसमें जो मेजर एडवांटेजेस हैं, एक तो performance. So this is built on six nanometer process, जो उसके अपने इनहेरेंट एडवांटेजेस होते हैं, performance, you know, computing power, battery efficiency वगैरह, वो तो है ही। और इसमें जो uh, जो chipset है वो एट ऑक्टा कोर chipset है and up to 2.5 gigahertz speed. तो उससे जो परफॉर्मेंस आने वाली है वो लाजवाब आने वाली है। तो ऐसा at this price segment end user के लिए बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आने वाला है। सेकेंडली इसमें you know जो हमने देखा है एंड यूजर्स को क्या पसंद है, सो उनको camera पसंद है। तो इसमें camera में हार्डवेयर एक्सेलरेटेड इमेजिंग फीचर्स हैं, जिससे आप लो लाइट इमेजिंग अच्छी हो सकती है and many other features are there, right? And it has amazing camera, very good quality, and it also has this very good battery efficiency. तो जैसे आप आप नहीं चाहोगे कि
अरे अंकु, फीचर सुन लिए, नंबर सुन लिए, हाँ, बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा कि आप एग्जैक्टली इससे फायदा क्या होता है। तो आप मुझे ये बताइए कि एग्जाम्पल देके समझाइए कि अगर आप परफॉर्मेंस कहते हैं कि बहुत ही ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस है, क्या मतलब क्या आसान हो जाएगा मेरे लिए, मतलब इंस्टाग्राम में कोई फर्क पड़ेगा मेरे को?
जैसे एग्जांपल मैं देता हूँ आपको, जैसे इसमें Display 120 हर्ट्ज है, उसका क्या फ़ायदा है? उसका ये फ़ायदा है कि जो Display बड़ा स्मूथ हो जाता है। जैसे आप गेम खेल रहे हो, आपको आप गोली चलाते हो, ठीक है, आपको गोली दिखेगी चलती हुई, ठीक है, तो 120 हर्ट्ज का एक फ़ायदा है, वेरी वेरी स्मूथ Display. आप रात को इंस्टाग्राम देखते हो, आप you know you are doing like this, right, and आपका जो फ्लो है बड़ा स्मूथ होगा। तो ये बहुत बहुत मेजर एडवांटेज है। और आप हमने देखा है जो यंग जनरेशन है उनके लिए ये बड़े इंपॉर्टेंट यूज केसेस हैं। और and this chip chip capability is able to do all that for for the user.
Right, so Anku बड़े मतलब सरल भाषा में ये कह रहे हैं कि आप इसमें कोई भी काम कर लीजिए, आपको रुकावट के लिए खेत का बोर्ड नजर नहीं आएगा। और आपकी वो मारुति वाला ऐड याद है ना आपको, वो जो गाड़ी रुकती नहीं थी, एक छोटा सा सरदार बच्चा होता था, वो कहता था पापा इसमें पेट्रोल खत्म ही नहीं होता है। तो बेसिकली ये कह रहे हैं कि आपका पेट्रोल चलता ही रहेगा। लेकिन शिवम, बात करते हैं फोन के फीचर्स की। देखिए मार्केट में बहुत सारे फोन्स हैं और हर एक कोई ना कोई दावा करता रहता है कि हमारे फोन में ये चीज अच्छी है, ये दूसरों से बेहतर है।
कंज्यूमर आपका फ़ोन अगर ले तो क्यों ले? क्या चीज़ है जो उसको और किसी में नहीं मिलेगी इस पंद्रह हज़ार के सेगमेंट में?
बिल्कुल। नहीं, बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, एक तो सबसे पहले हम लोगों ने ना जब भी कोई फ़ोन बनाते हैं तो एक पर्टिकुलर टारगेट सेगमेंट कंज्यूमर को एड्रेस करते हैं और उनकी नीड्स को एड्रेस करते हैं। तो जो हमने जो बेसिक कंज्यूमर इंसाइटिंग करी, तो हमने देखा कि आज का जो यूथ है, जो जेन ज़ी है, जो फ़ोन्स कंज्यूम कर रहा है इस मिड सेगमेंट प्राइस रेंज में, उनकी एक नीड है जो आजकल है कि live do everything to the max. मतलब कि अगर नेट सीरीज़ देख रहे हैं, कोई ओटीटी सीरीज़ देख रहे हैं, तो जब तक खत्म नहीं कर लेंगे तब तक सांस रोकने रुकने का नाम नहीं लेंगे। <laughs> गेम खेल रहे हैं तो घंटों घंटों खेलते ही रहेंगे, खेलते ही रहेंगे जब तक उन्होंने सारे लेवल पार नहीं कर लेते, गेम खत्म नहीं कर देते।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मतलब आजकल की जेनजी के जनरेशन का ये है कि भाई live life to the max, मतलब सब कुछ जो है करना है तो एकदम दबा के करना है और उसके लिए उनको चाहिए ऐसा एक फ़ोन, because phone में ही आजकल सब लोग, जैसे कि अंकु ने भी बोला कि चाहे आप इंस्टाग्राम स्क्रॉल कर रहे हैं, सोशल मीडिया देख रहे हैं, you know short format videos देख रहे हैं, गेमिंग कर रहे हैं, जो कि यूज केसेस जेनजी के हैं जैसा अंकु ने बोला, तो उसको सपोर्ट करने के लिए और उसको ऐसा सपोर्ट करने के लिए कि जितना भी एक्सटेंट तक वो पुश करना चाहे अपने आप को, वो इस पे आसानी से कर पाए। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने ये फोन बनाया है। और इसका सबसे पहला फीचर जो मैं हाईलाइट करना चाहूंगा वो है MediaTek Dimensity 7025, जो कि हम भारत के पहले फ़ोन हो रहे हैं, ब्रांड हो रहे हैं जो ये chipset भारत में लेके आ रहे हैं। और ये बहुत ही पावरफुल chipset है, इस सेगमेंट का सबसे पावरफुल chipset मैं मैं कहूंगा इसको वेरी क्लियरली। लास्ट ईयर भी हम लोगों ने जी फिफ्टी फोर लॉन्च किया था MediaTek Dimensity seven zero two zero के साथ, जो कि आज भी हमारा ब्लॉकबस्टर प्रोडक्ट है इस सेगमेंट का, जो कि आप देख सकते हैं कि कंज्यूमर्स को कितना पसंद आया <laughs> देखिए
उसमें एक ही प्रॉब्लम है कि उसमें आउट ऑफ स्टॉक रहता है वो। ये मैं मैंने सुना है मार्केट से कि कि आप लेने जाओ तो it is such a huge sale कि
देखिए यही प्यार है। सो ये ये आपको दिखाते हैं कि कितना ज्यादा
तो मैं आपको ऐड कर देता हूँ कि मैं आउट ऑफ़ स्टॉक तो रहता ही रहता है, लेकिन जो उसका एंट्री लेवल वाला वर्जन होता है जिसमें लोगों का दिल टिका होता है कि भैया ये ले लेते हैं, वो तो आते ही आधे घंटे के बाद स्टॉक अवेलेबल नहीं है।
देखिए वही वही मैं कह रहा हूँ कि इसको इसी को दिखाता है कि कितना ज़्यादा ट्रैक्शन है मार्केट में उस प्रोडक्ट के लिए, कितना ज़्यादा डिमांड है कंज्यूमर्स की और बहुत ज़्यादा प्यार हमको देखने को मिला है।
बिल्कुल।
तो इसलिए हम उसका एक अपग्रेडेड वर्जन लेके आ रहे हैं। जी फिफ्टी फोर था वो मार्केट में, अब उसको छह महीने से ऊपर हो चुके हैं मार्केट में। जी सिक्सटी फोर उसका एक एडवांस्ड वर्जन है, latest version है। जैसा कि मैं आपको फीचर्स के बारे में बता रहा था, सबसे पहली बात तो एक जबरदस्त chipset है, सेगमेंट का सबसे पावरफुल chipset है, जिसके फीचर्स अंकु ने आपको बताई दिए हैं। तो जिसमें आपको परफॉर्मेंस को लेके कोई दिक्कत हो ही नहीं सकती, आपको बेस्ट परफॉर्मेंस सेगमेंट का मिलेगा। तो ये सबसे बड़ी बात है। दूसरी चीज मैं कहना चाहूंगा, दूसरी चीज क्या चाहिए आपको कि कि फोन की Battery जो है लंबी चलती रहे, राइट। तो इसमें छह हजार एम एच की Battery हमने दी है। Again this is going to ensure कि आप जो भी करना चाह रहे हैं वो मैक्स तक कर पाए। वीडियो देखना है, गेम खेलना है, जो भी करना है, chipset आपको परफॉर्मेंस पीक देगा, Battery आपको सपोर्ट करेगी देर तक खेलने के लिए। साथ ही साथ इसमें अगर आप रैम रोम भी देखें तो इसमें हमने बारह दो सौ छप्पन जीबी का भी वर्जन दिया है। तो चाहे आप जितना स्टोर करना चाहें, जो वीडियोस, जो गेम्स डाउनलोड करना चाहें वो कर सकते हैं और बारह जीबी रैम के साथ परफॉर्मेंस को और फर्दर एनहांस कर सकते हैं। ये तीन चीज़ हो गई। इसके अलावा अगर आप camera की भी बात करेंगे तो camera में भी हमने उस उनके लिए बनाया है जो रुकते नहीं है, चलते ही रहते हैं। तो मतलब चलते चलते भी अगर आप वीडियो लेना चाहेंगे तो इसमें ओ I S capability है, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन, जिससे आपका वीडियो जो है हिलेगा नहीं, शेक फ्री वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से हम लोगों ने इसमें इस तरह के फीचर्स डाले हैं। और अगर आप गेम खेल रहे हैं, ओ टी टी कंजम्पशन कर रहे हैं, तो आप जब कंटेंट कंजम्पशन करते हैं तो स्क्रीन बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए। 120 हर्ट्ज का, 120 हर्ट्ज का F H D plus display इसमें हमने दिया है और साथ ही साथ इसमें हमने डॉल्बी एटमॉस के स्टीरियो स्पीकर्स दिए हैं। तो जैसा कि जो एग्जाम्पल अंकु ने दिया कि जब आपको गोली चल रही है तो आपको दिखेगी, तो मैं कह रहा हूँ आपको गोली चलते ही सुनाई भी दे जाएगी सबसे पहले और सबसे अच्छी तरीके से सुनाई दे जाएगी। तो मैं ये कह रहा हूँ कि इसमें इस तरह से हमने एक well rounded set of features दिए हैं कि जिससे कि जो आज की जनता है, जो आज का कंज्यूमर है, जो जेनजी कंज्यूमर है, उसको सब कुछ मिलेगा जो उसको एक जबरदस्त परफॉर्मेंस के लिए चाहिए, अपनी जिंदगी मैक्स तक जीने के लिए चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल। और व्यूअर्स जैसे आप सुन रहे होंगे कि दोनों ने एक ही एग्जांपल दिया, गोली कहीं ना कहीं आ रही है इनके एग्जांपल्स में, उसे ये दर्शाता है कि इनने अपने सामने ना वो निशाने वाला रखा हुआ है, जैसे प्रैक्टिस करते हैं कि मतलब बुल्स आई दोनों को नजर आ रही है कि कंज्यूमर्स को क्या देना है, क्यों देना है और उस जगह पे निशाना लगना चाहिए। फिलहाल आगे बढ़ते हुए बात करते हैं कि अगर एक फोन की बात करें, मतलब फीचर्स आपने बहुत सारे दे दिए इसमें, लेकिन कहीं कॉस्ट कटिंग भी हुई है Display के मामले में। एमोलेड कभी क्रॉस किया था कि एमोलेड देना है?
देखिए, हाँ, आप देखेंगे अगर जी फिफ्टी फोर भी देखेंगे हमारा तो जो मार्केट में रहा है F H D plus display था और बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। तो आप देखिए नॉर्मली जो है कंज्यूमर आज की डेट में उसको एक अच्छी क्वालिटी का Display चाहिए, उसको एक Display चाहिए जिसमें उसको फास्टर रिफ्रेश रेट मिल रहा है, जिससे स्क्रोलिंग बेटर हो रही है या फिर गेमिंग बेटर हो रही है। तो आज की डेट में हमने देखा कि एक फास्टर रिफ्रेश रेट एक तो कंज्यूमर ज्यादा प्रेफर कर रहा है versus the difference between an AMOLED and and F H D plus. बहुत ज्यादा अवेयरनेस भी नहीं है और बहुत ज्यादा एडवांटेज भी नहीं है जो कंज्यूमर को देखने को मिलता है। अगर अच्छी क्वालिटी का एलसीडी आप F H D plus quality दे रहे हैं with a higher refresh rate, तो हमारी स्टडी में और हमारे जो इनफैक्ट प्रोडक्ट परफॉर्मेंस में भी जो हमको देखने को मिला है, consumer preferences good for IPS LCD displays with a higher refresh rate.
Right. So Anku, 6000 milli ampere की Battery इस सेगमेंट में बहुत कम देखने को मिलता है, मतलब ऑफ लेट तो मुझे दिखाई नहीं कहीं पर भी कि वो 6000 मिली एम्पियर की Battery ला रहा है। इनने तो Battery डाल दी, आपने चार्जिंग में कुछ करवाया है? स्पीड चार्जिंग कर रहे हैं या स्लो चार्जिंग है?
देखिए, जो हमारा जो चार्जिंग एल्गोरिदम है वो तो बहुत ज़्यादा मैच्योर हो चुका है ऑलरेडी, और it make sure कि जो चार्जिंग, जो उसका battery life, charging life also is very very important. जैसे हम चाहते हैं कि फ़ोन ज़्यादा लंबा चले, राइट?
बिल्कुल।
तो वो all that algorithm is really in place and doing very well. जो हमारे जो बेसिकली फॉर स्पेसिफिक Battery, तो हमने बहुत उस पर मेहनत करी करी है इसमें।
तो इन लोगों ने तो मेहनत की है processor लेवल पे कि ताकि वो 6000 थोड़ा और, मतलब 6000 जितनी देनी चाहिए उससे ज्यादा देते हैं। तो नंबर्स के हिसाब से क्या है, मतलब फास्ट चार्जिंग क्या दे रहे हैं और चार्जर है बॉक्स में या?
देखिए, जैसा कि अंकु ने बोला, एक तो chipset बहुत एफिशिएंट है, तो आपकी 6000 एमएएच की battery with an battery efficient chipset वो पहले तो खत्म ही नहीं होगी।
Yeah
लेकिन आपने चार्जिंग की बात करी तो चार्जिंग इस सेगमेंट में हम बेस्ट दे रहे हैं, 33 वाट का चार्जर इन बॉक्स दे रहे हैं।
in box yeah
तो अगर आप देखेंगे तो इन बॉक्स एक तो आपने सवाल पूछा था तो डेफिनेटली आपको बॉक्स के अंदर ही देखने को मिलेगा और 33 वाट का चार्जर आपको देखने को मिलेगा, जो कि अच्छी खासी स्पीड आपको प्रोवाइड करेगा इस सेगमेंट।
fast charging
राइट सो सिंस आपने इन बॉक्स की बात कर दी कि डब्बा खोलते ही आपके पास क्या क्या मिलने वाला है तो फ़ोन में तो 3.5 mm जैक भी दे रहे हैं। बिल्कुल। ईयरफोन दे रहे हैं या वो बाहर से लेने पड़ेंगे?
देखिए, ईयरफोन तो आज की डेट में आपको बाहर से ही लेने पड़ेंगे, लेकिन आ, हम ये चाहते हैं कि कंज्यूमर्स के पास वो चॉइस भी रहे, क्योंकि आज की डेट में ऑडियो को लेके कंज्यूमर्स बड़े चूजी हो गए हैं। तो ऑडियो को लेके कंज्यूमर्स अपनी तरह का ऑडियो सुनना चाहते हैं, जिस तरह से वो सुनना चाहते हैं, तो उस वजह से आ, हमने ये ऑप्शन कंज्यूमर्स को ही दे रखा है। आपको जिस तरह का ऑडियो सुनना है, आपके पास जो हेडफोन्स हैं तो वो यूज़ करिए, लेकिन हमने हेडफोन जैक भी दिया है कि आपके पुराने हेडसेट अगर हैं तो आपको टीडब्ल्यूएस लेने की इमीडिएट ज़रूरत नहीं है, आप वायर्ड हेडसेट भी लगा के यूज़ कर सकते हैं।
right.
लेकिन हमारे ऑडियो की जैसे मैं आप बात कर रहे हैं, आपको आधे टाइम तो ऑडियो हेडफोन लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी अगर आप घर पे हैं, ऐसे सिचुएशन में जहाँ पर आप स्पीकर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि स्पीकर्स इसके बेहतरीन हैं। इसके स्पीकर्स एक तो स्टीरियो हैं, डॉल्बी एटमॉस के साथ आते हैं, साथ ही साथ इसमें मोटो स्पेशल साउंड भी है, जो कि फीचर है जो इंश्योर करता है कि साउंड जो है आपको कंप्लीटली सराउंड कर लेता है, तो आपको एकदम 360 डिग्री साउंड का एक्सपीरियंस मिलता है। तो इस वजह से आपको एक बेहतरीन ऑडियो एक्सपीरियंस इसमें देखने को
तो चलिए इनसाइड द बॉक्स के आगे ही बात करते रहते हैं इसी को कंटिन्यू करते हैं। आ, फ़ोन में बड़ी एक अच्छी चीज़ है जो जैसे डब्बे से बाहर निकालेंगे एंड्रॉइड 14 से के साथ ही लोडेड आ रहा है। लेकिन खाली एक ही एंड्रॉइड ओएस ऐसी नाइंसाफी क्यों?
मिलेगा। <laughs> देखिए, बड़ा अच्छा सवाल है। सी, पहले तो आप ये देखिए कि इस सेगमेंट में, जैसा कि मैं आपको बात कर रहा हूँ, स्टार्टिंग में ही हमने प्राइस की बात करी तो पंद्रह हज़ार के सेगमेंट का फ़ोन है ये। तो इस सेगमेंट में एक तो अगर आप इंडस्ट्री में आज की डेट में देखेंगे तो लोग एक जब फ़ोन लॉन्च कर रहे हैं तो एक एक N minus one Android generation के साथ लॉन्च कर रहे हैं। तो बहुत सारे ऐसे ब्रांड हैं जो आप देखेंगे जो आज की डेट में फ़ोन लॉन्च कर रहे हैं, एंड्रॉयड थर्टीन पे लॉन्च कर रहे हैं। दूसरी चीज़, बहुत सारे ऐसे ब्रांड हैं जो कोई कमिटमेंट ही नहीं दे रहे हैं, ना सॉफ्टवेयर अपडेट का ना सिक्योरिटी अपडेट का, इस सेगमेंट में जो फ़ोन्स लॉन्च कर रहे हैं उसका। और तीसरी चीज़ ये है कि अगर कमिटमेंट दे भी रहे हैं तो एन माइनस वन जनरेशन का ओएस लॉन्च करके अगर वो कमिटमेंट दे रहे हैं तो उसके कंपैरिजन में हम बिलीव करते हैं कि अपने कंज्यूमर को स्टार्टिंग से out of the box latest generation Android का एक्सपीरियंस दें और उसके ऊपर कमिटमेंट करें जो भी हम कर रहे हैं, जो कि हमारा कमिटमेंट है कि मिनिमम, और हमारा कमिटमेंट हमेशा मिनिमम का होता है। ये ये डिपेंड करता है कि अगर आपको, अगर हमको परमिट करेगा, पीएलसी परमिट करेगी प्रोडक्ट की, तो हम और भी दे सकते हैं, बट जो हमारा मिनिमम कमिटमेंट है वो एक ओएस अपग्रेड का और तीन साल के सिक्योरिटी अपग्रेड्स का इस सेगमेंट में कमिटमेंट है।
नहीं वैसे देखा जाए तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ कह रहे हैं क्योंकि जी हाँ दो तीन ब्रांड्स हैं इस सेगमेंट में जो 10 से बीस हज़ार के बीच फ़ोन लॉन्च करते हैं और कहते हैं कि हम दे रहे हैं आपको दो साल का एंड्रॉयड ओएस अपग्रेड और तीन साल के सिक्योरिटी पैचेस। तीन साल तो ये भी दे रहे हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो उनके जो लेटेस्ट फ़ोन लॉन्च हुए हैं वो आए हैं एंड्रॉयड थर्टीन पे, यानी कि जब तक एंड्रॉयड फोर्टीन आएगा, पता नहीं आना तो चाहिए, अब तो एंड्रॉयड फिफ्टीन की तैयारी हो रही है तो उसका तो मालूम नहीं है। तो और एंड्रॉयड फिफ्टीन तब आएगा जब एंड्रॉयड सिक्सटीन की तैयारी हो रही होगी। तो इनका तो कम से कम यह है कि लेटेस्ट एंड्रॉयड पे आ गया और पंद्रह तो मिलेगा ही मिलेगा। ये एक इंटरेस्टिंग बात है। तो बेसिकली देखा जाए कि दोनों की लाइफ साइकिल पंद्रह पे ही खत्म होने वाली है एज ऑफ now, पर यहां पर आपको लेटेस्ट ओएस यानी कि फोर्टीन के साथ शुरुआत करने का मौका मिलेगा। अरे एक और चीज बात करते हैं कि हम देख रहे हैं कि आपने अगर रैम तो आपने वैसे इसमें कहीं ऐसा लग नहीं रहा है कहीं पर कमी की है, पूरा बारह जीबी का रैम डाल दिया, उसके अलावा भी आपने ये एक्सटेंडेड रैम वाला कंसेप्ट एक चल रहा है, बहुत सारे लोग देते हैं और आप भी दे रहे हैं, इससे कंज्यूमर को फायदा क्या है?
बिल्कुल। देखिए संदीप, ये बड़ी बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है आपका। इनफैक्ट अगर आप देखेंगे तो जी फिफ्टी फोर जो हमने लास्ट ईयर लॉन्च किया था उसमें हमने एक्सटेंडेड रैम बूस्ट फीचर नहीं दिया था, क्योंकि हमने हम बिलीव फ्रैंकली हम बिलीव करते हैं कि जो एक्चुअली इनबिल्ट मेमोरी है that is the most important, because that is the one that gives you the most efficient uh, efficiency.
That's the most important one, yeah absolutely.
Yes, there could be minor improvements if you increase it virtually in terms of caching, in terms of slight, uh, you know, uh, slight slight improvements, but net net जो मेरा मानना है इनबिल्ट मेमोरी को आप मैच नहीं कर सकते वर्चुअल मेमोरी से। लेकिन हमने देखा कि पूरी इंडस्ट्री में ये ट्रेंड चल रहा है कि वर्चुअल मेमोरी लोग दे रहे हैं, तो और हमको कई जगह कंज्यूमर कमेंट्स में भी दिखा कि भाई आप वर्चुअल मेमोरी ऑप्शन क्यों नहीं देते। तो हम लोगों ने कहा कि देखिए हमको देने में कोई दो राय नहीं है, हमको देने में कोई एतराज़ नहीं है, आ, हम इसलिए नहीं दे रहे क्योंकि हम इनबिल्ट मेमोरी को ज़्यादा मानते हैं, हम इनबिल्ट मेमोरी को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं, लेकिन कंज्यूमर से मांगा तो हमने दे दिया।
बिल्कुल बिल्कुल। अगु, अगर आपके processor की बात करें, पहली बार लॉन्च हुआ है, क्या ये processor इन्हीं के साथ सीमित रहेगा या आने वाले हम और भी डिवाइसेस में इस processor को देख सकते हैं?
नहीं, वो तो अब आगे विल सी, हम हमारे बहुत सारे पार्टनर्स हैं, हम सबसे बात कर रहे हैं, तो we'll see how it progresses. तो ये कहना मुश्किल है कि अभी इस स्टेज पे क्या होगा।
बिल्कुल, लेकिन ये आएगा, लेकिन बिल्कुल बच चुका है मोटो के साथ। अब यहाँ पर एक और चीज मुझे बताइए कि आ, ये chipset आप सबसे पहला बार सेवेंटी ट्वेंटी फाइव दे रहे हैं मोटो को, आ, तो यानी कि डिजाइनिंग के टाइम पे आप लोग बहुत ज़्यादा आदान प्रदान करते होंगे आइडियाज़ का, तो कोई ऐसी कोई स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट आपको याद आ रही है जो इन लोगों ने मोटो की तरफ से आई थी, आपको लग रहा था यार चलो ठीक है थोड़ा मेहनत का काम है लेकिन चलो आएगा इस chipset में?
तो डेफिनेटली जो हमारी टीम्स हैं वो काफ़ी क्लोजली काम करती हैं, are and D teams, क्योंकि जिससे एक एंड यूजर एक्सपीरियंस बहुत अच्छा हो, उसकी वजह से फाइन ट्यूनिंग काफ़ी करनी पड़ती है।
बिल्कुल।
तो हमारे are and D team ने काफ़ी कोलैबोरेट किया है।
और इनका रिक्वायरमेंट तो वही था I think the basic requirement तो ये होता है यूजर एक्सपीरियंस अच्छा होना चाहिए। तो मेक श्योर आपका गेमिंग और ये screen flow and all that should be perfect. तो उन्होंने बार बार रीइटरेट किया और हमने कोशिश करी पूरी कि अच्छा एक्सपीरियंस दिया जाए। तो I am sure I am sure कि end users will really like it.
नहीं, बिल्कुल। नहीं, वो कोलैबोरेशन तो आपको दिख ही रहा है, ड्रेस कोड सिंक में दिख रहा है, सारी चीज़ में दिख रहा है, बहुत क्लोज कोलैबोरेशन रहता है।
Yeah right. और वो काफ़ी एफर्ट होता है, मतलब कि हमारी टीम्स ने काफ़ी क्लोजली कोऑपरेट किया है एंड काफ़ी लंबा का, का, साथ काम किया है and that is very very important ingredient for that you know relationship to carry forward.
बिल्कुल।
Right यानी कि बेसिकली दोनों का दोनों का मानने का यही है कि भैया जो दिखता है वो बिकता है। तो जैसे बोल रहे थे ना फाइन ट्यूनिंग करनी पड़ती है Display में, यानी कि जो सबसे पहला इंटरेक्शन आप करने वाले हैं Display के साथ करने वाले हैं, और उसी पे सबसे ज्यादा काम इन लोगों ने किया है। और वो motorola की भी डिमांड थी कि भैया दिखनी चाहिए चीज लोगों को, उधर शिकायत नहीं चाहिए। आप आप बताइए कि आपको क्या लगता है ये प्रोडक्ट मार्केट में एकदम भौकाल मचा देगा, एकदम अपना नाम सुनहरे शब्दों में लिखेगा, या फिर आपको लगता है कि कुछ कमियां रह गई हैं? माध्यम है आपका कमेंट। लेकिन अंकु और शिवम, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारे साथ टाइम स्पेंड किया और बताया कि लेटेस्ट डिवाइस में क्या क्या है फीचर्स। सो गाइस, एक और चीज, प्राइस कैसा लग रहा है आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जल्दी मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के आप अपना ख्याल रखिएगा।